Hello students, welcome to Pharmacy Notes by US. Today we discuss syllabus of Physical Pharmacy part first. So let's start. Physical pharmaceutics first की अगर मैं बात करूँ तो उसके अगर अपन सिलेबस डिस्कस कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ थ्योरी का। थ्योरी के अंदर जो बी फार्म का सिलेबस है उसमें लगभग लगभग सभी के अंदर पाँच यूनिट्स हैं और पाँच यूनिट्स को हैं जो कि अकॉर्डिंग टू टाइम डिस्ट्रीब्यूट कर रखा है। तो सबसे पहले अगर अपन बात करेंगे यूनिट नंबर वन की, तो जो Physical Pharmaceutics फर्स्ट है जो कि आपके थर्ड सेमेस्टर में लगता है, उसका जो पहला चैप्टर है वो है सॉल्युबिलिटी ऑफ ड्रग। यानी कि अगर अपन बात करें कि भाई Physical Pharmaceutics फर्स्ट में अपने को पढ़ना क्या क्या है, तो अगर आपको याद है आपने फर्स्ट सेमेस्टर में pharmaceutics पढ़ा था जिसमें आपने कुछ फॉर्मुलेशंस बनाई थी, जैसे कि आपने लोशंस बना के देखे थे, आपने पाउडर बनाए थे, आपने एलिक्सर बनाए थे, सिरप्स बनाए थे। अब वो सब बन गए हैं, उसमें आपने काफ़ी सारे एक्सीपिएंट ऐड किए थे। तो वो एक्सीपिएंट ऐड करने का रीज़न क्या क्या था, वो सारी की सारी चीज़ें अपन Physical Pharmacy में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले अगर Physical Pharmaceutics की मैं बात करूँ तो unit number one solubility of drug, यानी कि ड्रग की जो सॉल्युबिलिटी है वो अपन कैसे डायग्नोस करते हैं, सॉल्युबिलिटी किन किन चीज़ों पर डिपेंड करती है, वो सारी की सारी चीज़ें अपन यूनिट नंबर वन में पढ़ेंगे। जिसमें जो सॉल्युबिलिटी एक्सप्रेशन है, यानी कि किसी भी चीज़ की आप सॉल्युबिलिटी किस तरीके से एक्सप्रेस करोगे, उसके तीन चार मेथड्स हैं वो आप पढ़ेंगे इसके अंदर। Mechanism of solute and solvent interaction, यानी कि जो सॉल्यूट है और जो सॉल्वेंट है वो किस तरीके से इंटरेक्ट करते हैं उनके बारे में अपन देखेंगे। आइडियल प्रॉपर्टीज क्या क्या होनी चाहिए किसी भी सिस्टम की, सॉल्वेशंस क्या हैं, एसोसिएशंस क्या हैं, quantitative approaches to the factor influencing solubility of drug, यानी कि कौन कौन से फैक्टर हैं जो कि ड्रग की सॉल्युबिलिटी को इफेक्ट करते हैं। Diffusion principle in biological system, solubility in gas, solubility of liquid in liquid, binary solutions, ideal solutions, Raoult's law, real solution, partially miscible liquids, critical solution temperature and application. और लास्ट में अपन चैप्टर नंबर वन में देखेंगे distribution law, its limitation and applications. Unit number अगर सेकंड की बात करें तो यूनिट नंबर सेकंड में अपन पढ़ेंगे state of matters. State of matters की बात करूं तो तीन तरीके के स्टेट ऑफ मैटर्स हैं, लिक्विड, सॉलिड एंड गैस। उनके बारे में सारी की सारी बात करेंगे और उनकी प्रॉपर्टीज के बारे में बात करेंगे। ऑब्वियस है जब ड्रग की बात करते हैं, डोजेस फॉर्म की बात करते हैं, तो इन तीनों में से कोई भी अपन जो स्टेट ऑफ मैटर है वो चूज कर सकते हैं फॉर्मुलेशन बनाने के लिए। तो स्टेट ऑफ मैटर्स की बात करें तो वहां अपन पढ़ेंगे कि स्टेट ऑफ मैटर होती कौन कौन सी हैं, change in state of matters, यानी कि कोई डोजेस फॉर्म है जो कि जिस स्टेज में अवेलेबल है, सपोज वो लिक्विड में अवेलेबल है और वो इनकम्पेटेबल है, तो क्या उसे अपन चेंज कर सकते हैं कोई डोजेस फॉर्म बनाने के लिए। लेटेंट हीट क्या होती है, वेपर प्रेशर क्या होता है, सब्लिमेशन क्रिटिकल पॉइंट क्या है, यूटेक्टिक मिक्सचर्स क्या होते हैं, aerosols, relative humidity, liquid complexes, liquid crystals, glassy states, solid crystalline, amorphous and polymorphism क्या होता है, और उनकी जो फिजियोकेमिकल प्रॉपर्टीज हैं ड्रग मॉलिक्यूल्स की, like refractive index, optical rotations, dielectrical constant, dipole moment, dissociation constant, उसका डिटरमाइन करना और उसकी एप्लीकेशन क्या क्या है, वो सारी की सारी चीजें अपन यूनिट नंबर सेकंड में देखेंगे।
फिर अपन बात करते हैं सरफेस एंड इंटरफेशियल टेंशन की। ये जो unit number third and fourth है वो as compare to first and second थोड़ी छोटी रहती है। सरफेस एंड इंटरफेशियल टेंशन की अगर बात करें, यानी कि किसी भी चीज़ में टेंशन की बात है तो ऑब्वियसली यहाँ पे जो भी बात आ रही है वो सारी की सारी लिक्विड रिस्पेक्ट में आएगी। लिक्विड में यानी कि जो सस्पेंशन हैं, जो इमल्शंस हैं, उसके बारे में अपने को पता है कि जैसे अपन इमल्शन बनाएँगे तो अपन एक ऑयल फेस डालेंगे, एक वाटर, दोनों आपस में इमिसिबल हैं, तो जब तक वो इमिसिबल रहेंगी तब तब तक सेपरेशन रहेगा। दोनों में टेंशन जितनी ज़्यादा रहेगी उतना ज़्यादा सेपरेशन रहेगा। तो उनकी टेंशन को कैसे कम करें, इमल्सीफाइंग एजेंट डालने के बाद उनकी टेंशन को किस मैकेनिज्म से कम किया जा सकता है, वो सारी की सारी चीज़ें अपन इसके अंदर पढ़ते हैं। ये जो लिक्विड इंटरफेस है वो क्या होती है, सरफेस टेंशन क्या है, इंटरफेशियल टेंशन क्या है, सरफेस फ्री एनर्जी क्या होती है, किस किस तरीके से अपन मेजर कर सकते हैं सरफेस एंड इंटरफेशियल टेंशन को, स्प्रेडिंग कोफिशिएंट क्या है, जैसे कि अपन किसी लोशन को स्प्रेड कर रहे हैं तो वो कितना ज़्यादा स्प्रेड होना चाहिए, अपन कैसे इवोल्यूट करते हैं, एड्सॉर्प्शन एट लिक्विड इंटरफेस क्या है, सरफेस एक्टिव एजेंट्स क्या होते हैं, एच एल बी स्केल क्या है, solubilisation, detergency, adsorption at solid interface क्या होता है, ये सारी की सारी चीज़ें अपन यूनिट नंबर थर्ड में पढ़ेंगे। यूनिट नंबर फोर्थ की अगर मैं बात करूँ तो कॉम्प्लेक्सेशन एंड प्रोटीन बाइंडिंग, यानी कि कोई भी एक पार्टी ड्रग है जो किसी के साथ मिलके कॉम्प्लेक्स क्रिएट करता है तो वो कॉम्प्लेक्स है जो अच्छा भी हो सकता है या फिर डिसएडवांटेजेस भी हो सकता है, यानी कि उसका एडवांटेज हो सकता है, इंटरेक्शन हो सकता है या फिर साइड इफेक्ट हो सकता है। अब वो कौन कौन से कॉम्प्लेक्स होते हैं, अपने लिए क्या एप्लीकेशन है उस कॉम्प्लेक्स की और कौन से डिसएडवांटेजेस हैं, वो सारी की सारी चीज़ें अपन पढ़ेंगे। क्लासिफिकेशन ऑफ कॉम्प्लेक्स की बात करेंगे, यहाँ पे एप्लीकेशंस की बात करेंगे, यानी कि काफ़ी सारे जो कॉम्प्लेक्स हैं वो फेवरेबल भी हैं। मेथड ऑफ एनालिसिस क्या क्या रहता है, प्रोटीन बाइंडिंग्स क्या हैं, कॉम्प्लेक्सेशन एंड ड्रग एक्शंस किस तरीके से रिलेट करते हैं, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर ऑफ कॉम्प्लेक्सेस क्या है and thermodynamic treatment of stability constants क्या होता है, ये सारी की सारी चीज़ें अपन यूनिट नंबर फोर्थ में देखेंगे। फिर बात करेंगे अपन यूनिट नंबर फाइव की। यूनिट नंबर जो फिफ्थ थी ये आपने पहले भी केमिस्ट्री के अंदर देख रखी होगी, जिसके अंदर पीएच किस तरीके से डिटरमाइन करते हैं वो सारी बातें थी। तो ये जो यूनिट नंबर फाइव है Physical Pharmaceutics फर्स्ट के अंदर वो है pH buffer and isotonic solution, यानी कि पीएच क्या है, बफर्स किस तरीके से अप्लाई होते हैं सिस्टम के अंदर एंड आइसोटोनिक सॉल्यूशंस क्या है। तो पीएच में सबसे पहले जो सोरेनसन थे जिन्होंने पीएच स्केल दिया था उसके बारे में अपन डिस्कशन करेंगे। फिर पीएच डिटरमाइन करने के मेथड कौन कौन से हैं, जिसमें एक electrometric method and calorimetric method है, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। फिर application of buffers, buffer equation क्या होती है, बफर कैपेसिटी क्या है, buffer in pharmaceutical and biological system किस तरीके से इंपॉर्टेंट है, यानी कि अपनी बॉडी में भी बफर है जो कि अपनी बॉडी की पीएच को 7.4 मेंटेन करने पे हेल्पफुल है, और फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशन में भी अपन किस तरीके से बफर को ऐड करते हैं। लास्ट में अपन देखेंगे बफर आइसोटोनिक सॉल्यूशंस, यानी कि कौन कौन से सॉल्यूशंस है जो आइसोटोनिक हैं और किस किस तरीके से अपन उसकी आइसोटोनिसिटी कैलकुलेट कर सकते हैं, वो सारी की सारी चीज़ें अपन यूनिट नंबर फाइव में पढ़ेंगे। हैं जो कि इन सारे मटेरियल अपने को इन बुक्स में अवेलेबल हो सकते हैं, जिसकी मार्टिन है, experimental pharmaceutics, Cooper and Gunn, Lee and Fieber, Lackman, physical pharmaceutics by Ramaswamy, laboratory manual of physical pharmaceutics by C V S Subramaniam, physical pharmaceutics by C V S Subramaniam, Roop K and Khar. यानी कि ये सारी बुक्स हैं जो कि ये जो भी आपको मटेरियल सब्जेक्ट्स दे रखे हैं वो इन बुक्स में आपको अवेलेबल हो सकते हैं। Hope you understand and enjoy the video. Please like, share and subscribe. Thank you.